Hello दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel CRAZY FOR ALL में। और गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के बिल्कुल ही हैंडसम स्टार अखिल अक्किनेनी के बारे में, जो बेटे हैं टॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री के किंग कहे जाने वाले सुपरस्टार एक्टर Nagaarjuna के। और आज के इस वीडियो में हम उन्हीं के बेटे handsome young star actor Akhil Akkineni का ही full hit and flop career analysis करने वाले हैं। तो पूरे वीडियो एंड तक देखिए और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और ये करियर एनालिसिस इस सीरीज़ का ही हम लोग का फर्स्ट एपिसोड है, तो पूरे वीडियो एंड तक देखिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो इस क्रेजी इंट्रो के साथ। नंबर वन अखिल। तो फिल्म अखिल एक action fantasy romantic drama film थी जिसे रिलीज़ किया गया था साल 2015 में ही। इस फिल्म को डायरेक्ट किया था वी वी विनायक ने, वही फिल्म को प्रोड्यूस किया था नितिन रेड्डी और एम सुधाकर रेड्डी ने। फिल्म में लीड रोल में देखने को मिले थे अखिल अक्किनेनी, सायशा सहगल, महेश मांजरेकर और ब्रह्मानंदन सर। उसके अलावा उनको क्रिटिक्स की तरफ से कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिला। आईएमडीबी रेटिंग पर सिर्फ 3.8 ही आईएमडीबी रेटिंग फिल्म को मिल पाई। या गई इस फिल्म को ऑडियंस ने तो पसंद किया बट क्रिटिक्स ने कुछ खास नहीं पसंद किया। वहीं अब बात करें उनके बजट बॉक्स परफॉर्मेंस की, तो उसका बजट रखा गया था अराउंड 50 करोड़ रुपयों का और फिल्म ने इंडिया नेट से मात्र 33 करोड़ की कमाई की थी सिर्फ तेलुगु लैंग्वेज में। उसके बाद फिल्म ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन भी सिर्फ 36 करोड़ का किया और बॉक्स ऑफिस पे इनकी डेब्यू मूवी अखिल एक डिजास्टर साबित हुई। बट इस जब इस फिल्म को हिंदी डब वर्जन में लाया गया तो उनको अच्छा रिस्पॉन्स मिला हिंदी डब ऑडियंस से और फिल्म को हिंदी डब वर्जन में अखिल द पावर ऑफ जुआ नाम से यूट्यूब पे रिलीज किया गया। गोल्ड माइंड्स टेलीफिल्म्स के ही यूट्यूब चैनल पर वहां जाके इस फिल्म को आप हिंदी डब वर्जन में देख सकते हैं अखिल द पावर ऑफ जुआ नाम से। नंबर टू हेलो। तो फिल्म हेलो एक एक्शन रोमांटिक ड्रामा मूवी है जिसे डायरेक्ट किया था विक्रम कुमार ने। वहीं फिल्म को प्रोड्यूस किया था इन्हीं के पिता Nagaarjuna अक्किनेनी ने। फिल्म में लीड रोल में देखने को मिले थे अखिल अक्किनेनी, कल्याणी प्रियदर्शन, जगपति बाबू, अजय और भी बहुत सारे स्टार कास्ट। इस फिल्म को ऑडियंस और क्रिटिक्स दोनों ने ही बहुत पसंद किया था और इस फिल्म को आईएमडीबी रेटिंग पे भी 7.4 की बहुत ही अच्छी खासी रेटिंग देखने को मिली थी। 2017 में रिलीज हुई इस फिल्म हेलो का बजट बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस की बात करें तो फिल्म का बजट रखा गया था लगभग 30 करोड़ रुपयों का और फिल्म ने इंडिया नेट मार्केट में जो कलेक्शन करके दिखाया था वो था 35 करोड़ और वर्ल्ड वाइड से उनका टोटल कलेक्शन आया था 45 करोड़ रुपयों का। और बॉक्स ऑफिस पे ये फिल्म की अच्छी स्टोरी होने के कारण भी ये फिल्म एक एवरेज मूवी ही हो पाई। बट जब ये मूवी हिंदी में स्टार गोल्ड के टीवी चैनल पर आई तो फिल्म को ऑडियंस ने बहुत पसंद किया और ये फिल्म मेरी भी एक फेवरेट फिल्म है। अभी ये फिल्म आपको Taqdeer नाम से हिंदी डब वर्जन में डिज्नी प्लस हॉटस्टार के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएगी हिंदी डब्ड वर्जन में। नंबर थ्री मिस्टर मजनू। तो फिल्म मिस्टर मजनू एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा फिल्म थी जिसे साल 2019 में रिलीज किया गया था। फिल्म को डायरेक्ट किया था वेंकी अतलूरी ने, वहीं फिल्म को प्रोड्यूस किया था बी वी एस एन प्रसाद ने। फिल्म में लीड रोल में अखिल अक्किनेनी, निधि अग्रवाल, सुब्बा राजू, नागा बाबू और भी बहुत सारे स्टार कास्ट देखने को मिलेगी। फिल्म को आईएमडीबी रेटिंग पे तो कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिला था और क्रिटिक्स और ऑडियंस ने भी इस फिल्म को कुछ खास रिस्पॉन्स ना देते हुए सिर्फ 6.1 की भी आईएमडीबी रेटिंग हमें देखने को मिली। बात करें फिल्म के बजट बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस की तो फिल्म का बजट रखा गया था 30 करोड़ रुपयों का और वहीं फिल्म ने इंडिया नेट मार्केट में कलेक्शन करके दिखाया था पंद्रह करोड़ पंद्रह लाख रुपयों का। और फ़िल्म का टोटल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन भी सिर्फ़ इक्कीस करोड़ का हुआ था और बॉक्स ऑफ़िस पर मिस्टर मजनू एक डिजास्टर फ़िल्म साबित हुई थी। फ़िल्म को तेलुगु ऑडियंस ने तो कुछ खास पसंद नहीं दिया, बट ये फ़िल्म जब हिंदी डब वर्जन में गोल्ड माइंस टेलीफिल्म के यूट्यूब चैनल पर आई तो इस फ़िल्म को हिंदी डब ऑडियंस ने बहुत ज़्यादा पसंद किया और उसको अभी यूट्यूब पे तेईस करोड़ से भी ज़्यादा व्यूज़ मिले हैं। तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा फ़िल्म को पसंद किया गया है। Number four most eligible bachelor. तो फ़िल्म मोस्ट एलिजिबल बैचलर एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा मूवी थी जिसे डायरेक्ट किया था बोम्मरिल्लू भास्कर ने। वहीं फ़िल्म को प्रोड्यूस किया था बनी वास और वासु वर्मा ने मिलकर। फ़िल्म में हमें लीड रोल में अखिल अक्किनेनी, पूजा हेगड़े, नेहा शेट्टी, अमित तिवारी जैसे और भी बहुत से स्टार कास्ट देखने को मिले थे। फ़िल्म को क्रिटिक्स ने तो कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं दिया था, बट ऑडियंस ने फ़िल्म को ज़रूर से पसंद किया था और क्रिटिक्स ने फ़िल्म को आईएमडीबी रेटिंग पर 6.4 की ठीक ठाक आईएमडीबी रेटिंग दी थी। अब बात करें उनके बजट बॉक्स परफॉर्मेंस की, तो उनका बजट रखा गया था लगभग 26 करोड़ रुपयों का और फ़िल्म ने इंडिया नेट मार्केट में 40 करोड़ का और वर्ल्ड वाइड टोटल कलेक्शन किया था इक्यावन करोड़ रुपयों का। और बॉक्स ऑफ़िस पर अखिल अक्किनेनी और पूजा हेगड़े स्टारर इस रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा फ़िल्म को एक सुपर हिट फ़िल्म का टैग दिया गया था। और इस हिसाब से अखिल अक्किनेनी की करियर की करियर की ये film one of the first successful या कह सकते हैं one of the first super hit film साबित हुई है। उसके अलावा बात करें फ़िल्म के हिंदी डब वर्जन से रिलेटेड अपडेट के बारे में, तो उनके हिंदी डब वर्जन से रिलेटेड कोई अपडेट अभी तक तो नहीं आई है। तो देखते आने वाले समय कोई भी अपडेट आएगी तो हम ज़रूर से आपको बता देंगे। यहाँ बात करेंगे कुछ अपकमिंग फिल्म्स के बारे में। नंबर फाइव Agent. तो फ़िल्म Agent एक upcoming action spy thriller film होने वाली है जिसे डायरेक्ट कर रहे हैं सुरेंद्र रेड्डी, जिन्होंने इससे पहले ध्रुवा और रेस गुर्रम जैसी फ़िल्म डायरेक्ट कर चुके हैं। फ़िल्म में लीड रोल में अखिल अक्किनेनी, साक्षी वैद्या और मलयालम मेगा स्टार ममूटी सर देखने को मिलेंगे। और भी बहुत से स्टार कास्ट आपको फ़िल्म में देखने को मिल जाएगी, जहाँ ये फ़िल्म पूरी तरह से एक्शन और थ्रिल से भरपूर होने वाली है। इसमें first time Akhil Akkineni action करते हुए नजर आएंगे और जहाँ इसमें उनका कैरेक्टर भी एक Agent का होने वाला है। फ़िल्म के लिए उन्होंने अपनी बॉडी तक बनाई है और इसका अंदाज़ा आप फ़िल्म के पोस्टर से ही लगा सकते हैं। फ़िल्म को इसी साल के एंड में बॉक्स ऑफ़िस फ्लोर पर रिलीज़ करने की प्लानिंग चल रही है, यानी कि ये फ़िल्म 2022 के एंड में हमें सिनेमाज में देखने को मिलेगी। वहीं फ़िल्म के मेकर्स अनाउंसमेंट करते हुए बताए हैं कि ये जो फ़िल्म है अब एक पैन इंडिया लेवल पर रिलीज़ होने वाली है, या कि इस फ़िल्म को पैन इंडिया लेवल पर बनाया जाएगा, यानी कि ये फ़िल्म अब तेलुगु के साथ साथ हिंदी, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा में भी रिलीज़ होगी। वैसे बोलना बहुत आसान रहता है लेकिन रिलीज़ करवाना उतना ही मुश्किल रहता है। अब देखते हैं फ़िल्म पैन इंडिया लेवल पर रिलीज़ होती भी है कि नहीं। वैसे आपकी क्या राय है Agent को लेकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा अपनी राय। तो दोस्तों यही तक था आज का ये वीडियो, जिसमें हमने तेलुगु फ़िल्म इंडस्ट्री के बिल्कुल ही हैंडसम स्टार कहे जाने वाले एक्टर अखिल अक्किनेनी का ही full hit and flop career analysis किया। वैसे आपको अखिल अक्किनेनी कैसे लगते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर से लिखिएगा। मैं मिलता हूँ किसी और ऐसे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय Bharat, and like share and subscribe to my channel. मैं मिलता हूँ किसी और ऐसे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।